Theorem on side-by-sectors of a triangle इस वीडियो में हम triangle के side-by-sectors से related एक theorem को discuss करेंगे Side-by-sector क्या होता है? किसी triangle की किसी side को to equal parts में divide करने वाले line segment को उसका side-by-sector कहा जाता है Theorem की statement है The right-by-sectors of sides of a triangle are concurrent यानि किसी triangle की sides के हम right-by-sectors right यानि perpendicular-by-sectors ड्रा करें तो वो तीनों आपस में concurrent होंगे यानि तीनों same point से गुजरेंगे तीनों a की point से गुजरेंगे तो इसके लिए हम यहाँ पर एक triangle draw कर लेते हैं और इस triangle को नाम दे देते हैं a, b, c तो हमें given है कि हमारे पास एक triangle है तो हम यहाँ पर लिखेंगे given triangle a, b, c अब हमने यह बात प्रूफ करनी है कि इन तीनों sides के यानि side a, b, b, c और c, a, k जो right-by-sectors होंगे वो same point से गुजरेंगे तो इसका मतलब है कि two proof में हम लिखेंगे the right-by-sectors of a, b, b, c, and c, a, r concurrent यानि कि वो same point से गुजर रहे है तो यहाँ पर हम इस तरह से इस theorem को proof करेंगे कि हम कोई सी दो sides के right-by-sectors लेंगे और proof करेंगे कि जो तीसरी side का right-by-sector है वो उनके साथ concurrent है यानि same point से गुजर रहा है तो हम यहाँ पर side a, b का right-by-sector draw करेंगे इस तरह से और इसी तरह side b, c का भी right-by-sector draw करेंगे इस तरह से जिस point पर यह दोनो right-by-sectors मिले हैं इस point को हम कह देते हैं point o यह right-by-sectors हैं इसलिए हम यहाँ पर show कर देते हैं कि यह 90 degrees पर है अब इसके बाद हम यह जो point o है इसको तीनों vertices से join कर देते हैं यानि o को a से भी join कर देंगे o को b से और o को c से भी join कर देंगे तो अब यह सारे points हम construction में लिख लेते हैं draw the right-by-sectors of a, b, and b, c which meet at o join point o to a, b, and c तो इस तरह से हमने point o को तीनों points के साथ तीनों vertices के साथ join कर लिया तो अब theorem का proof स्टार्ट करते हैं इस तरह का एक table बना लेंगे जिसमें हम statements और reasons लिखेंगे तो यहां पर हमने देखा कि हमने point o को किस पर draw किया है हमने point o को side a, b के by sector की उपर draw किया है, इसी तरह से point o b, c के भी by sector की उपर है तो हम यह बात जानते हैं कि अगर कोई भी line है और कोई point उसके right by sector पर आ रहा है तो इसका मतलब है कि वो इस line के end point से same distance पर होगा यानि कि हम यहां पर यह बात कह सकते हैं कि point o, a और b से same distance पर होगा तो यह बात हम यहां पर लिखेंगे o, a is congruent to o, b और reason लिखेंगे each point on right by sector of a line segment is equidistant from its end points यानि कि वो उसके end point से same distance पर होगा इसे हम equation number one कह देते हैं बिलकुल इसी तरह point o, b और c से भी same फासले पर होगा क्योंकि यह line segment b, c के right by sector के उपर है तो हम यहां पर लिखेंगे o, b is congruent to o, c और reason इसके लिए same है इसलिए हम लिख सकते है as in one इसको अगर हम equation number two का नाम दे दे तो equation one और two से हमें यह बात समझ आती है कि अगर o, a, o, b के साथ भी congruent है और o, b, o, c के साथ congruent है तो transitive property के मताबक o, a, o, c आपस में congruent होंगे तो हम यहां पर यह बात कह सकते हैं कि o, a, o, c आपस में congruent है इसकी reason लेकिंगे from one and two और इसे equation number three कह देंगे तो अब अगर हम यहां पर देखें कि अगर point o, a, c से same फासले पर है यानि o, a, o, c आपस में congruent है तो इसका मतलब है कि जैसे हमने यहां पर यह बात कही थी कि अगर point o, a, b के bisector पर है तो वो उसके end point से same distance पर होगा इसी तरह point o, अगर a, c के end point से same distance पर है तो वो a, c के bisector पर होगा यह हमारे रपस theorem है तो हम यहां पर यह बात लिख सकते हैं तो point o is on the right bisector of c, a यानि के वो ही theorem का converse आजाएगा कि अगर o, a, c के end point से same distance पर है तो वो a, c के right bisector के उपर होगा तो इसके लिए हम यहां पर लिखेंगे o is equidistant from a and c इसे हम अगर equation number 4 कह दें और हम यह बात जानते हैं कि point o, right bisector पर है a, b, or b, c के यह हमारे पस construction से point आया था तो यह भी हम लिख लेंगे इसे हम equation number 5 कह देते हैं तो यहां तक हमने यह बात देखी कि point o, a, b के भी right bisector पर है b, c के भी right bisector पर है और a, c के भी right bisector पर है यह चीज़ हमने proof की इसका मतलब है कि इन तीनो sides के three sides of a triangle are concurrent और इसकी reason लिखेंगे from four and five क्योंकि four में हमने यह बात बोली थी कि point o, c, a के right bisector पर है और five में हमने देखा कि point o, a, b, b, c, a, b, right bisector पर है तो इसका मतलब है कि यह तीनो right bisector's same point o से ही गुज़र रहे हैं यह जो point है o, यह इन तीनों का point of concurrency है यहां पर हम यह बात कह सकते हैं कि अगर हमारे पस कोई भी triangle है तो उसके जो हम right bisector's draw करेंगे, वो तीनों इस point o से गुज़र रहे होंगे इस तरह से यह यह तीनो right bisector's आपस में concurrent है तो इस वीडियो में हमने देखा किस तरह से right bisector's अगर draw किये जाएं यह बात आपने याद रखनी है कि right bisector's यानि perpendicular bisector's की यहां पर बात हो रही है bisector और भी हो सकते हैं जैसे अगर हम side a, b का bisector इस तरह से draw करें तो यह भी उसको bisect तो कर रहा है लेकिन 90 degrees पर नहीं कर रहा तो जो right bisector होता है वो 90 degrees पर उसको intersect करता है इस तरह से यानि जिस तरह से यह हमारे पास bisector जा रहा है तो इस तरह से तीनों sides के जो हम bisectors draw करेंगे वो तीनों एक दूसरे को point O पर meet कर रहे हैं या point O से गुजर रहे हैं जो उनका same point of intersection है या point of concurrency है तो आज का हमारा topic था theorem on side bisectors of our triangle